चंकर भगवान की शिवरात्री साधना की रात्री होती है चंकर भगवान की शिवरात्री एक अराधना की रात्री होती है हमने पहले भी कथाओं में कहा हर महिने शिवरात्री आती है प्रते एक महिने शिवरात्री पड़ती है और प्रते एक महिने की शिवरात्री पर अगर आ प्रॉपर्टी नहीं है, इसके पास खुद की दुकान नहीं है, दोसरे किया काम करता है, इसके पास कुछ भी नहीं है, हम उनसे कहेंगे, बारो महीने शिवरात्री आती है, पाँच जगा पर चड़ाई हुई बेलपत्र, आप एक बर्ष, बारा शिवरात्री का एक नियम ले लो, पाँच जगा पर बेलपत्र समर्पित करना सीख जाओ, एक बेलपत्र, ये शिवलिंग, ये जलादहारी, बहुत ध्यान से देखना, ये चरण, जहां से जल नीचे गिरता है, गनेजी ऑपर से जो एक एक बून, शिवलिंग के उपर गिर रहा है, शंकर भगवान की पाँच बेटियाँ, जया, विशहरा, शामरिबारी, धौतली, देव, बीच में जो एक मोटी सी लाइन है, वो शंकर भगवान की छोटी लड़की, क्या नाम है अशोक सुंदरी यह पूरे शिविलिंग का वर्ण है पांच जगा पर वेलपत्र बारो महिने की शिवरात्रि अप दूसरे के आखाम व कर रहे तुम कम नहीं अखोंकी ध्हले संगर्शिक है जिन्दिगीоз कुन सर्ड़ार फेला धका रहे लवरी चला रहे गाड़ी चला रहे आटो चला रहे अपने लिए करने का प्रयास करना घर में जितने सदसे हैं बारों महीने शिवरात्री आती है एक बेल पत्र अशुक सुंदरी वाली जगा पर डंडी का मून नीचे की हो हुआ दूसरी बेल पत्र माता पारवती जी के हस्त कमल पत्र ये दो पत्ती जो होती है इस पत्ती के दो भाग शिवलिंग के बीच में हो तीसरी बेल पत्र भगवान शंकर के शिवलिंग पत्र डंडी का भाग आपके विपृत दिशा में हो विपृत दिशा में हो चोथी बेल पत् उस जमीन के जल पर जहां से वो पानी बह कर जा रहा है पूरे शिवलिंग को छोड़ कर जहां से पानी जमीन पर बह कर जा रहा है उस इस्थान पर और पाँचवी बेलपत्र नंदी का जो पाउं उपर उठा हुआ है उस पाउं के पास में पाचवी बेलपत्र समर्पित करना एक शिवरात्री से लेकर बारा शिवरात्री जो एक वर्ष तक कर लेता है एक वर्ष अपनी कड़ी महनत के साथ में महनत पूरी करना और ये पाच बेलपत्र पाच बेलपत्र हर महीने जो शिवरात्री आती है उस पे समर्पित करना प्रारम कर दीजिए और मेहनत करना प्रारम कर दीजिए आपको आपके कर्म का फल मिलेगा साल भर के अंदर आप अच्छे बन कर बेट से